जय हिंद दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल jacpur पे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Class 10th का साइंस का जो पहला चैप्टर है उसका हम लोग प्रश्न उत्तर देखने वाले हैं। इसके पहले भी हमने एक पार्ट चैनल पे अपलोड किया है, यदि आप लोगों ने नहीं देखा है तो उसको देख लीजिएगा। लिंक आपको प्लेलिस्ट का डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, या नहीं तो वीडियो के लास्ट में भी आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा जहाँ से आप अपने सभी वीडियो को देख सकते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर चला जाए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल देखिए, यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि लोहे की वस्तुओं को हम पेंट क्यों करते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। और मैं आप सभी स्टूडेंट से यही कहना चाहूँगा कि चाहे आप झारखंड बोर्ड के हों चाहे आप बिहार बोर्ड के हों, ये सवाल आपके लिए सेम है, दोनों का सवाल सेम रहता है साइंस में, तो आप लोग यहाँ से तैयारी कर सकते हो। सबसे पहले देखिए यहाँ पे लिखा गया है कि लोहे की वस्तु हवा एवं नमी के संपर्क में आकर संक्षारित हो जाती है, यानी कि वो ख़त्म होने लगता है, उसका लॉस होने लगता है। यानी आप देखते हो ना, जब किसी लोहे को आप छोड़ दोगे उसी प्रकार से हवा में, तो उसमें क्या होगा, जंग लगने लगता है, धीरे धीरे वो गलने लगता है। तो यही बात ये कह रहा है, ठीक है। तो लोहे की जो वस्तु होती है वो हवा और नमी, नमी का मतलब होता है आ, मतलब कि आ, मौसम का जब चेंजिंग होता है तो आप देखिए तो हवा हवा में क्या होता है, नमी होता है ना, तो उसी प्रकार से वो संक्षारित होने लगती है। अतः पेंट करने पर लोहे की सतह हवा या नमी के प्रत्यक्ष संपर्क में नहीं रहती है। अब इस वाला लाइन को हम समझा देना चाहते हैं आपको, जैसे कि मान के चलो कोई रड है, ठीक है, इस रड पे आपने क्या किया है, ब्लू रंग का पेंट कर दिया है, ठीक है ना। क्या कर दिया, ब्लू कलर का पेंट इस पर लगा दोगे, तो जब इस पर ब्लू रंग का पेंट लगा दोगे तो लोहे के ऊपर पेंट चढ़ेगा ना, तो आप जो एयर, आप जो हवा होगी वो ध्यान दीजिए, अब जो हवा आएगी इस पर टच करेगी तो ये पेंट से टच करेगी ना कि लोहे से। तो इसके बीच में दीवार का काम कौन कर रहा है, पेंट कर रहा है। तो इसी बात को कह रहा है कि पेंट करने पर लोहे की सतह, लोहे की जो सतह है, जो उसका लेयर है, हवा या नमी के प्रत्यक्ष संपर्क में नहीं रहता है, यानी कि डायरेक्ट संपर्क में नहीं रहता है, जिसके कारण संक्षारण नहीं हो पाता है, ठीक है। बात समझ में आया कि नहीं? तो यहाँ तक लिखने के बाद यहाँ आ जाइएगा ऊपर, नहीं हो पाता है। इस तरह लोहा पेंट करने पर क्षतिग्रस्त नहीं होता है, ओके। आप जो इंग्लिश मीडियम में है वो यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। इंग्लिश मीडियम का क्वेश्चन यहाँ पर है और उसका आंसर यहाँ पर है, हिंदी में हमने समझा दिया है, तो आप लोग इसको यहाँ से नोट कर लेना। नेक्स्ट सवाल पर आइए, क्वेश्चन नंबर दो पे। क्वेश्चन नंबर दो में आपसे कहा जा रहा है कि तेल एवं वसायुक्त खाद्य पदार्थों को नाइट्रोजन से प्रभावित क्यों किया जाता है। देखिए, नाइट्रोजन एक प्रतिऑक्सीकारक है जो इन पदार्थों को उपचयित यानी कि ऑक्सीकृत होने से बचाता है। अतः तेल एवं वसायुक्त खाद्य पदार्थों को विकृत गंधिता नहीं हो पाती है। इस तरह वसायुक्त पदार्थ खराब नहीं होता है। बात समझ में आई? इसको आप लोग नोट कर लेना, और जो इंग्लिश मीडियम से वो ये वाला यहाँ से नोट करेंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग तीन पे। क्वेश्चन नंबर तीन में कहा जा रहा है कि अवक्षेपण अभिक्रिया से आप क्या समझते हैं, उदाहरण देकर समझाइए। ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें अविलेय लवण बनता है एवं विलयन से पृथक हो जाता है, अवक्षेपण अभिक्रिया कहलाता है। तो देखिए अवक्षेपण अभिक्रिया किसको कहते हैं, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं A G N O three plus N A C L, यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया है, इस एग्जाम्पल को भी आप लोग लिख लेना, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए।
अब जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं वो इंग्लिश में यहाँ पे नोट करेंगे। ओके, आप लोग यहाँ से नोट कर लेना। नेक्स्ट सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर चार पे आइए। क्वेश्चन नंबर चार में आपसे कह रहा है कि जिंक तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया कर हाइड्रोजन गैस मुक्त करता है जबकि कॉपर नहीं, समझाइए क्यों। ठीक है, देखिए धातुओं की सक्रियता श्रेणी में जिंक हाइड्रोजन से ऊपर है जबकि कॉपर हाइड्रोजन से नीचे है। फलतः यानी इसके फलस्वरूप जिंक तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से हाइड्रोजन को विस्थापित कर देता है जबकि कॉपर नहीं कर पाता है। ये इसका आंसर हो जाएगा, इसको आप लोग नोट कर लेना। इंग्लिश मीडियम वाले यहाँ से नोट करेंगे, ठीक है, देख लो। क्वेश्चन नंबर आते हैं पाँच पे। क्वेश्चन नंबर पाँच में आपसे कहा जा रहा है कि सिल्वर क्लोराइड को गहरे रंग की बोतल में भंडारित क्यों किया जाता है। देखिए सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में सिल्वर क्लोराइड निम्नलिखित अभिक्रिया के अनुसार अपघटित हो सकता है। यानी कि जब उस पर सूर्य का लाइट पड़ेगा डायरेक्टली, आप सादा बोतल में रखोगे तो उस पर सूर्य का प्रकाश डायरेक्टली पड़ सकता है, इसीलिए जो है उसको रंगीन बोतल में डाला जाता है। अब होता क्या था, सिल्वर क्लोराइड को जब उस पर सूर्य का प्रकाश पड़ जाएगा सिल्वर क्लोराइड और क्लोरीन जो अलग अलग हो जाएगा, इसलिए इसको गहरे बोतल में रखा जाता है। ठीक है, बात समझ में आ गई। इंग्लिश वाले लोग हैं यहाँ पे क्वेश्चन देख लीजिए, why silver chloride stored in dark chloride bottle. ठीक है, तो आप उसका आंसर भी लिखना चाहते हो इंग्लिश मीडियम वाले तो यहाँ से इंग्लिश मीडियम वाले आंसर लिख लेंगे, ठीक है ना। उसके बाद ये वाला सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि जब लोहे की कील को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबोया जाता है तो विलयन का रंग क्यों बदल जाता है। तो देखिए यहाँ पे जब कॉपर सल्फेट को विलयन के लोहे की कील विलयन में लोहे की कील को डुबोई जाती है तो लोहा कॉपर सल्फेट के विलयन से कॉपर का विस्थापन करता है कर देता है और आयरन सल्फेट बनाता है जो कि रंग में हरा होता है, इसलिए विलयन का रंग क्या होता है, बदल जाता है। बात समझ में आया? इसको आप लोग नोट कर लेना। इंग्लिश मीडियम वाले यहाँ से नोट करेंगे, ठीक है। ये सवाल इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा, एग्जाम में आता है। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, ये भी सवाल काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है कि वायु में जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को साफ़ क्यों किया जाता है। तो वायु में जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को रेगमाल से रगड़ कर साफ़ किया जाता है ताकि मैग्नीशियम ऑक्साइड और मैग्नीशियम कार्बोनेट की परत हट जाए, जो वायुमंडलीय ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड से अभिक्रिया के फलस्वरूप रिबन पर बनता है। यानी कि उसके ऊपर एक परत बन जाती है, उस पर उसी परत को आप आपको हटाना होता है, तभी तो वो वायु से सीधा संपर्क कर पाएगा। ठीक है, इंग्लिश मीडियम वाले यहाँ से नोट करेंगे इसको, यहाँ से नोट करके आप लोग आगे बढ़ जाइएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं आठ पे। क्वेश्चन नंबर आठ में आप अगर देखोगे तो निम्नलिखित अभिक्रियाओं के लिए संतुलित समीकरण आपको यहाँ पे लिखना होगा। ठीक है, तो कौन सा समीकरण है आ, आप इसको देख पा रहे हो। और यहाँ पे एक बार कहा जा रहा है कि हाइड्रोजन को क्लोरीन के साथ अभिक्रिया कराइए, उसके बाद हाइड्रोजन क्लोरो क्लोराइड बनाइए। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि हाइड्रोजन को क्या कर रहा है, क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करा करके एच सी एल बनेगा, हाइड्रोजन क्लोराइड बनेगा। यहाँ पर भी दो क्लोरीन था, दो हाइड्रोजन था, इसीलिए आगे में दो लगाया गया है। ठीक है, इसको देख लीजिएगा। दूसरा क्या था, बेरियम क्लोराइड को एल्युमिनियम सल्फेट के साथ अभिक्रिया करके बेरियम सल्फेट और एल्युमिनियम क्लोराइड बनाना है। तो यहाँ पे देख रहे हो बेरियम क्लोराइड, आगे का नंबर अभी छोड़ दो, ठीक है। उसके बाद एल्युमिनियम सल्फेट के साथ अभिक्रिया, बेरियम सल्फेट बन गया और एल्युमिनियम क्लोराइड बन गया। इसको बैलेंस कर लेना है। बैलेंस करने के लिए हम अलग से आपका वीडियो बताएंगे बताएंगे कैसे बैलेंस होता है। पहले आप इसको उतार लो, ठीक है। सोडियम का जल के साथ अभिक्रिया कराना है। आप यहाँ पे देखोगे तीसरा, सोडियम को जल के साथ अभिक्रिया कराइए, सोडियम क्लोराइड बनाइए और हाइड्रोजन बनाइए। तो सोडियम को जल के साथ अभिक्रिया कराना है, सोडियम क्लोराइड बनेगा और हाइड्रोजन बनेगा। इसको आप उतार लो, ठीक है। इसके बाद जब हम बैलेंसिंग आपको समझाएंगे तो वहाँ पे आपका क्लियर हो जाएगा सारा का सारा। ओके, तो आशा करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना है। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे जाए। आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से जाकर ज्वाइन कर लेना है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.